पिछले वीडियो में तुमने अन्न की खराबी और अपव्यय के बारे में सीखा। छात्रों, तुमने सीखा कि अन्न का अपव्यय संख्यात्मक और गुणात्मक हो सकता है। इसे अच्छी निगरानी, यदि यातायात, त्योहारों में अन्न का अपव्यय टालना इत्यादि मार्गों से रोका जा सकता है। आज मैं तुम्हें अन्न का भंडारण और सुरक्षा की कुछ पद्धतियों के बारे में बताऊंगा। तुम्हें पता है कि फंगस की सूक्ष्म जैविक वृद्धि और बैक्टीरिया के कारण अन्न खराब होता है और इसीलिए उसकी सुरक्षा करनी पड़ती है। तो अब हम अन्न सुरक्षा की पद्धति देखेंगे। बहुत घरों में दोपहर या रात के भोजन से पहले घर के सदस्य यह श्लोक बोलते हैं। वदनी कवळ घेता नाम घ्या श्री हरीचे, सहज हवन होते नाम घेता फुकाचे, जीवन करी जीवित्वा अन्न हे पूर्ण ब्रह्म, उदर भरण नोहे जाणीजे यज्ञ कर्म। अर्थात अन्न ईश्वर का रूप होता है और बड़े ही आदर के साथ उसका अपव्यय न करते हुए उसका सेवन करना चाहिए। भोजन करना एक यज्ञ कर्म है। छात्रों, मुझे बताओ, क्या तुमने सामान्यतः गर्मी की ऋतु में घर में ये देखा है कि धूप में गेहूं सुखाए जा रहे हैं? यहां तक कि बाकी स्वादिष्ट पदार्थ जैसे कि पापड़, घर में बनाए हुए चिप्स धूप में सुखाए जाते हैं। सूर्य की रोशनी में ये पदार्थ क्यों सुखाए जाते हैं? तुम्हारा क्या अनुमान है? मैं बताता हूं। हमारे देश में सूर्य प्रकाश में अन्न पदार्थ सुखाना एक पारंपरिक पद्धति है। कोंकण में तुम देखोगे कि मछली को धूप में सुखाया जाता है। धूप में सुखाने से नमी चली जाती है। वो कम समय लेने वाली प्रक्रिया है। इससे अन्न का स्वाद एवं श्रेणी कम नहीं होते। वैसे भी ये बहुत ही आसान और सस्ती पद्धति है। सुखाने के अलावा प्रशीतन, हिमीकरण, किण्वन आदि अन्न सुरक्षा की प्राचीन पद्धतियां हैं। आधुनिक सुरक्षा के तरीकों में डिब्बाबंदी, पाश्चरीकरण, प्रारणों की बौछार, परिरक्षकों का उपयोग आदि का समावेश होता है। अब ऐसी ही अन्य और पद्धतियों को हम एक एक करके देखेंगे। मैंने पहले ही तुम्हें धूप में सुखाने की पद्धतियों के बारे में बताया है, किंतु आजकल अन्न पदार्थ सुखाने के लिए सोलर ड्रायर, सौर ऊर्जा पर काम करने वाले यंत्र बनाए गए हैं। इस यंत्र में कुछ बंद कक्ष होते हैं। अन्न सुखाने के लिए इन कक्षों में उसे भंडारित किया जाता है और कक्ष की हवा सूर्य किरणों के उपयोग से गर्म की जाती है। अंत में अन्न पदार्थ सूख जाते हैं।
इससे पहले कि मैं तुम्हें अगली पद्धति बताऊं, मेरे प्रश्न का उत्तर दो। हम रसोई में फ्रिज का उपयोग क्यों करते हैं? ये रहा उत्तर। अन्न को कम तापमान में रखना ये दूसरी पद्धति है। प्रशीतन के समय तापमान अन्न के हिमांक बिंदु के ऊपर अर्थात शून्य डिग्री सेल्सियस से आठ डिग्री सेल्सियस तक होता है। इसीलिए हम घर में फल और सब्जियों के भंडारण के लिए फ्रिज का उपयोग करते हैं। दूसरी ओर हिमीकरण का अर्थ होता है तापमान शून्य डिग्री सेल्सियस अथवा हिमांक बिंदु के नीचे होना। कम तापमान पर पदार्थ में जैविक तथा रासायनिक प्रक्रियाओं की गति कम हो जाती है। इस कारण से अन्न पदार्थ का स्वाद श्रेणी जल्दी से बदलते नहीं हैं। परिरक्षकों का उपयोग एक और पद्धति है। परिरक्षकों के दो प्रकार होते हैं, प्राकृतिक एवं रासायनिक। नमक, शक्कर, तेल घर में इस्तेमाल किए जाने वाले प्राकृतिक परिरक्षक हैं। अब क्या तुम मुझे घर में बनाए जाने वाले अन्न पदार्थों के नाम बता सकते हो जिनमें शक्कर, नमक, तेल डाले जाते हैं? अचार, जैम, जेली, केचप, मुरब्बा आदि में परिरक्षक डालकर उनकी सुरक्षा की जाती है। दूसरी ओर sodium benzoate, sodium nitrate, sulphites, acetic acid नामक रासायनिक अन्न परिरक्षक हैं। सामान्यतः ये सब परिरक्षक अन्न पदार्थों में सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोकते हैं। स्मरण रहे कि रासायनिक परिरक्षक नापे तुले मात्रा में ही डालने चाहिए। इनके अतिसेवन के कारण सरदर्द, त्वचा पर दरारें पड़ना, भूख न लगना, अपचन जैसी सेहत की समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। इसीलिए संसाधित अन्न जिसमें अधिक मात्रा में परिरक्षक हैं, वो रोज रोज खाना आरोग्य के लिए हानिकारक हो सकता है। प्रारणों की बौछार भी रक्षण की एक पद्धति है, जिसमें अन्न पदार्थों पर आयनीकरण करने वाले प्रारणों की बौछार की जाती है। उदाहरणार्थ क्ष किरण, उच्च ऊर्जा युक्त इलेक्ट्रॉन, गामा किरण आदि से पकने के बाद भी पदार्थ की आयु बढ़ती है। अंकुरित होने की प्रक्रिया धीमी होने के कारण आलू, प्याज आदि अन्न पदार्थ अधिक समय तक टिकाए जा सकते हैं। फलों का जल्दी से पकना, सब्जियों का खराब होना इसे रोक सकते हैं। धूमन एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे अन्न का रक्षण किया जाता है और वह विशिष्ट फ्लेवर में पकाया जाता है। ज्यादातर मछली का धूमन करते हैं। दुनिया में विभिन्न भागों में धूमन के लिए लकड़ी, पीट, गोबर आदि का उपयोग किया जाता है। धूमन से अन्न में मौजूद सूक्ष्म जीवों का नाश किया जाता है। धूमन के लिए एल्यूमिनियम फॉस्फेट का उपयोग किया जाता है, किंतु वैज्ञानिकों के संशोधन के अनुसार वह खतरनाक साबित हुआ है।
पाश्चरीकरण पद्धति का आविष्कार लुई पाश्चर ने किया था। यह पद्धति दूध जैसे द्रव पदार्थों के लिए प्रभावी है। इस पद्धति में दूध या अन्य तत्सम पदार्थ 80 डिग्री सेल्सियस तापमान तक 15 मिनट गर्म किया जाता है और फिर तेजी से ठंडा किया जाता है। इससे दूध में मौजूद सूक्ष्मजीव नष्ट होते हैं और वो लंबे समय तक खराब नहीं होता। छात्रों, ये पद्धति जानने के बाद बाजार में मिलने वाली दूध की थैली पर लिखी हुई जानकारी पढ़ो, तुम्हें उस पर पाश्चराइज मिल्क ऐसे लिखा हुआ मिलेगा। ये पद्धति द्रव पदार्थों को खराब होने से बचाती है। कभी-कभी मालिथियोन जैसे कीटनाशक अनाज की बोरी पर फवारे जाते हैं। वो मक्खियां, मच्छर जैसे कीटकों को जो कि अनाज खराब करते हैं मारता है, किंतु मैलिथियोन की अधिक मात्रा के कारण सरदर्द, उल्टियां, श्वसन में समस्या, तो कभी-कभी होश खोना अथवा मृत्यु जैसी भयानक समस्या भी उत्पन्न हो सकती है। अन्न पैकिंग में नाइट्रोजन गैस का भी उपयोग करते हैं। वो अन्न की गुणवत्ता की सुरक्षा करता है और पैकेज की भी। तो छात्रों, अब तक तुमने अन्न सुरक्षा की अनेक पद्धतियों के बारे में सीखा, किंतु अंत में मैं तुम्हें उनके अपमिश्रण, मिलावट के बारे में बताने वाला हूं। मैं तुम्हें कुछ उदाहरण देता हूं। किसी भी अनाज में छोटे बड़े कंकड़ मिल सकते हैं और खाने से पहले इन्हें अलग करना आवश्यक होता है। तो मिलावट क्या है? यदि कोई अन्न पदार्थ मानकों पर खरा उतर नहीं पाता है तब उसे मिलावट कहते हैं। अन्न की संख्या, मात्रा बढ़ाने के लिए उसमें दूसरे पदार्थ डाले जाते हैं। इससे अन्न की गुणवत्ता घटती है और वह सेवन के लिए हानिकारक हो जाता है। अब मैं तुम्हें अन्न के मिलावट के उदाहरण दूंगा। काली मिर्च के बीजों में पपीते के बीज मिलाते हैं। हमारे देश में पानी, यूरिया अथवा अपमार्जक डालकर दूध का मिलावट किया जाता है। कॉफी पाउडर में इमली के बीज, चकोरी पाउडर डालते हैं। हल्दी में इमिलीन डाई अथवा मेटानील येलो डालकर मिलावट करते हैं। शुद्ध घी में वनस्पति तेल अथवा पशुओं का मेद डाला जा सकता है। शक्कर में चाक पाउडर, लाल मिर्च में ईंट का बुरादा, लकड़ी का बुरादा और बहुत कुछ मिलाया जाता है। अन्न की मिलावट पहचानने के लिए कुछ आसान परीक्षण हैं। हमारे देश में मिलावट एक आम बात हो गई है और ये आश्चर्यजनक है, ये दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। तो हम अन्न की मिलावट को कैसे रोकें? विश्व आरोग्य दिवस 7 अप्रैल को मनाया जाता है। W H O, World Health Organization, जो हमें निरोगी रखने वाले अन्न को चुनने की जागृति के लिए कार्यबद्ध है। तो यहाँ कुछ टिप्पणियां हैं।
अच्छा अन्न चुनो। जो अन्न तुम खरीद रहे हो उसकी सामग्री, सामग्री का प्रमाण, अंतिम तिथि, इन सब की जांच करो। शुद्ध पानी पियो। आसान परीक्षणों से घर में अन्न के मिलावट की जांच करो। कभी-कभी अन्न पदार्थ की सामग्री तुम्हारा नुकसान कर सकती है। उदाहरणार्थ, शक्कर की जगह इस्तेमाल किया जाने वाला रासायनिक मीठा पदार्थ अधिक हानि कर सकता है। हमें यह भूलना नहीं चाहिए कि अन्न पकाने और परोसने का अयोग्य मार्ग, अस्वच्छता भी आरोग्य पर बुरा परिणाम कर सकते हैं। कुछ आसान मार्ग से हम अपमिश्रित अन्न खाना टाल सकते हैं। बड़े पैमाने पर अन्न पदार्थ की निगरानी महत्वपूर्ण होती है। विशेष प्रयोगशालाओं में अन्न की जांच समय-समय पर करनी पड़ती है। अन्न का अपमिश्रण रोकने के लिए हमारे देश के कायदे और कानून हैं, जैसे कि दंड, कारावास आदि। अन्न में मिलावट की जांच करने के लिए हमारे देश में Food Safety and Standard Authority of India FSSAI की स्थापना की गई है। इसका मुख्य कार्यालय दिल्ली में है। सारांश, तो इस वीडियो से तुमने अन्न सुरक्षा की संज्ञा सीखी। और हाँ, ये मत भूलना कि अन्न दिखने में रंगीन, स्वाद में अच्छा हो सकता है, किंतु हर बार वो सुरक्षित नहीं होगा। अन्न कई मार्ग से अपमिश्रित किया जा सकता है, इसलिए अच्छा अन्न चुनो और स्वस्थ रहो।